हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं warts यानी कि मस्से के बारे में। स्पेशली इस वीडियो में मैं बात करूंगा Genital warts के बारे में। साथ ही साथ Genital warts यानी कि जननांगों के मस्से को क्योर करने के लिए मैं कुछ ऐसा तरीका भी बताऊंगा जिससे आप महज दो से तीन दिनों में ही इससे छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस और कुछ सावधानी रखने की जरूरत होती है और इससे आप परमानेंट तरीके से कैसे निजात पा सकते हैं, इन तमाम टॉपिक्स पे इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो इस टॉपिक पे पूरी इंफॉर्मेशन पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, अक्सर हमारे बॉडी के किसी भी पार्ट में स्किन का ओवरग्रोथ हो जाता है, उसे warts और बोलचाल की भाषा में मस्से भी बोलते हैं। कई बार वो स्किन का ओवरग्रोथ इतना बड़ा होता है कि वो स्किन का पार्ट लटका हुआ सा दिखाई देता है। ये मस्से हमारे शरीर के किसी भी अंग में निकल सकते हैं, लेकिन जो जननांगों के मस्से होते हैं वो सबसे ज्यादा जिद्दी होते हैं और इसको क्योर करने के लिए आप चाहे कितनी भी क्रीम्स या फिर मेडिसिन्स का सेवन कर लेंगे, लेकिन ये आसानी से नहीं जाते। अक्सर जब आप Genital warts यानी कि जननांगों के मस्से के लिए एलोपैथिक डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो वो इसके लिए आपको लेजर प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन ज्यादातर पेशेंट्स को एक बार लेजर से warts साफ कराने के बाद भी दोबारा उनके अंगों में warts निकल आती है। तो इसके परमानेंट क्योर के लिए सबसे जरूरी होता है कि जिन कारणों से हमारे शरीर में warts निकल रही है उन कारणों को पूरी तरीके से क्योर किया जाए। तो हमारे जेनाइटल रीजन्स यानी कि जननांगों में निकलने वाले मस्से या फिर शरीर के किसी भी अंगों में मस्सों के कारण की बात करूं तो मैं आपको बताऊं कि इसके लिए एक वायरस रिस्पॉन्सिबल होता है, उसे कहते हैं एचपीवी वायरस यानी कि ह्यूमन papilloma वायरस। अगर आपके शरीर में क्लस्टर्स में और काफी तेजी से मस्से निकल रहे हैं तो इसके लिए आप एचपीवी का टेस्ट करा सकते हैं। नॉर्मल स्टेज में ये एचपीवी वन परसेंट से नीचे होना चाहिए, लेकिन अगर आपके केस में वन परसेंट से ज्यादा है तो इसे एचपीवी पॉजिटिव माना जाता है। और इसके लिए इस वीडियो में आगे जो मैं ट्रीटमेंट्स डिस्कस करूंगा उसको फॉलो करना चाहिए। अब अगर मैं बात करूं Genital warts के मस्सों की सिम्टम्स यानी कि लक्षण की, तो मैं आपको बताऊं कि कई बार जेनाइटल रीजन्स में मस्से फ्लैट या फिर प्लांटर warts की तरह भी दिखाई देते हैं, यानी कि आपके जननांगों में स्किन का ओवरग्रोथ जो होता है वो फ्लैट तरीके से लंबे दूरी में चकत्तों की तरह फैला हुआ दिख सकता है। कुछ केसेस में ये कॉलीफ्लावर के शेप में भी बढ़ता हुआ या फिर क्लस्टर्स में दिखाई देते हैं। इसके अलावा ये मस्से आपको सॉफ्ट स्किन के फॉर्म में क्लस्टर्स, ग्रुप्स या फिर सिंगल रूप में भी दिखाई दे सकते हैं, या फिर कुछ केसेस में ये स्किन की ओवरग्रोथ थोड़ी हार्ड होती है। कई बार ये आपके स्किन के कलर के ही रूप में या फिर कई बार ये स्किन के कलर से ज्यादा डार्क या व्हाइटिश भी दिखाई दे सकता है। इन warts को आइडेंटिफाई करना वैसे तो बहुत आसान होता है और डॉक्टर्स यूजुअली इसे देखकर ही इजीली पहचान लेते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो में हम मस्सों के ट्रीटमेंट्स और कुछ मेडिसिन्स के बारे में जान लेते हैं और साथ ही साथ मैं आपको कुछ ऐसा तरीका भी बताऊंगा जिससे आप Genital warts के इन मस्सों को महज दो से तीन दिनों में ही पूरी तरीके से क्योर कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको कुछ सावधानियां भी रखनी होती है और इसके परमानेंट क्योर के लिए मैं आपको कुछ दूसरी मेडिसिन्स भी बताऊंगा, तो इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक जरूर देखें। स्किन के ओवरग्रोथ यानी कि मस्सों को शॉर्ट टाइम में क्योर करने यानी कि दो से तीन दिनों में मस्सों को गलाने के लिए हम लोग जो अपने पेशेंट को एक मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं वो है wartosin. ये wartosin लोशन आपको फ्लूइड के फॉर्म में मिलती है, लेकिन इसको यूज करने के लिए बहुत ही सावधानी बरतनी होती है, क्योंकि इस wartosin में बहुत ही इफेक्टिव आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स मिलाकर बनाया गया है, जैसे कि खटिका चूर्ण, टंकन भस्म। इसके अलावा इसमें और भी कई तरीके के इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर बनाया गया है जो किसी भी तरीके के स्किन के ओवरग्रोथ को गलाने और उसको क्योर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव होती है। इस wartosin मेडिसिन की पैकेट के अंदर आपको एक यूजर मैनुअल मिलता है जिसमें प्रॉपर तरीके से सब कुछ मेंशन किया हुआ है कि किन तरीकों से आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि इसके अंदर आपको एक वुडन स्ट्रिप भी मिलती है और इसी के सहारे आपको warts के ऊपर इस लोशन को अप्लाई करना है। आपको अपने warts के ऊपर इस लोशन को अप्लाई करने से पहले इस बात का ध्यान रखें कि ये लोशन warts के नीचे नॉर्मल स्किन पे ना लगे, क्योंकि ये wartosin लोशन इतनी ज्यादा इफेक्टिव होती है कि ये स्किन की ओवरग्रोथ जो genital warts है उसको गलाने लगती है। और अगर ये wartosin लोशन warts के नीचे नॉर्मल स्किन पे लग जाए तो उस स्किन को भी इन्फेक्टेड कर सकती है। इस wartosin लोशन को warts के ऊपर अप्लाई करने के बाद लगभग एक से डेढ़ घंटे के बाद आपको हल्की चुभन या जलन जैसी महसूस हो सकती है। इसलिए एक बार में एक या दो से ज्यादा warts के ऊपर इस wartosin लोशन को अप्लाई नहीं करना चाहिए। और इस wartosin लोशन को warts के ऊपर अप्लाई करने के बाद अगले रोज आपको warts के ऊपर ये wartex cream अप्लाई करना चाहिए। ये क्रीम भी किसी भी तरीके के warts को क्योर करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव होती है, क्योंकि warts के ऊपर wartosin लोशन अप्लाई करने के बाद उसमें जो जलन या फिर चुभन महसूस हो रही है तो ऐसे केसेस में wartex cream अप्लाई करने से उसमें ठंडक प्रदान होती है। ये wartex cream आप warts के नीचे नॉर्मल स्किन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। पर ये wartosin लोशन का अप्लाई करने से पहले आपको एक बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि ये wartosin लोशन कभी भी अपने इंटरनल ऑर्गन्स में अप्लाई ना करें। जैसे कि अगर किसी व्यक्ति को आंखों में, कानों के अंदर, कई बार जीभ यानी कि टंग के ऊपर warts निकल आते हैं, या फिर अगर जेनाइटल रीजन्स की बात करूं तो मेल्स को पेनिस की ग्लांस या फिर फोर स्किन में warts अगर निकल आए हैं, या फिर फीमेल्स में वेजाइना के अंदर यानी कि वेजाइनल वॉल्स पे warts निकल आए हैं, तो ऐसे केसेस में आपको इस wartosin लोशन का उन बॉडी पार्ट्स यानी कि इंटरनल ऑर्गन्स पे एप्लीकेशन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को जेनाइटल पार्ट्स के इंटरनल ऑर्गन्स में मस्से निकल आए हैं, जैसे कि मेल्स की पेनिस की ग्लांस में, फोर स्किन में, या फिर फीमेल्स की वेजाइना के अंदर जैसे कि वेजाइनल वॉल्स पे निकल आए हैं, तो इसके लिए अलग से हम लोग तीन मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, जिसमें से एक मेडिसिन ड्रॉप्स के फॉर्म में, दूसरी मेडिसिन टैबलेट्स के फॉर्म में और तीसरी मेडिसिन क्रीम के फॉर्म में होती है। इसके लिए ये wartex cream बहुत ही इफेक्टिव होता है, जिसको आप warts के ऊपर एप्लीकेशन कर सकते हैं। दूसरी मेडिसिन होती है wartex drop, जिसको आप हाफ कप पानी में 10 टू 12 ड्रॉप्स डालकर दिन में 2 से 3 बार सेवन कर सकते हैं। इस wartex drop का सेवन आपको खाना खाने के लगभग आधे घंटे पहले करनी है। ये दोनों ही मेडिसिन मेडिसिंथ ब्रांड की आती है। और तीसरी मेडिसिन जो टैबलेट के फॉर्म में आती है वो है वीजल वाटिलेक्स, या फिर आप इस मेडिसिन के सब्स्टिट्यूट के तौर पे बाक्सन की वाटेड मेडिसिन का सेवन भी कर सकते हैं। इसके लिए आप इस मेडिसिन की एक टैबलेट खाना खाने से लगभग आधे घंटे पहले टॉफी की तरह चूस कर सेवन कर सकते हैं। इस मेडिसिन को आपकी सीवियरिटी के अनुसार डॉक्टर्स यूजुअली 2 से 3 बार सेवन करने के लिए प्रिस्क्राइब करते हैं। वैसे तो ये सभी मेडिसिन्स बहुत ही कॉमन है, जिसको कि आप किसी भी अच्छे मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको मिलने में परेशानी हो तो इन मेडिसिन्स को ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पिन करके डाल दे रहा हूं, वहां से भी आप इन मेडिसिन्स को चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि warts के ऊपर आपको प्रॉपर और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन मिली होगी। इसके अलावा अब भी अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई डाउट्स हो, तो हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके या फिर Instagram पे मैसेजेस करके बता सकते हैं।